नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Hidden News में। और आज हम आपका ध्यान केंद्रित करने वाले हैं एक ऐसी समस्या के बारे में जो कहीं ना कहीं आप लोगों से अभी तक छुपी हुई है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं online classes की जो पिछले चार महीने से चल रही हैं, बट कहीं ना कहीं आप लोगों को पता नहीं कि देश में ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो कहीं ना कहीं अभी भी स्कूल से वंचित हैं। तो आइए देखते हैं 2008 का आइडिया का एक ऐड जिसमें उन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट दिखाया था जो 12 साल बाद 2020 में सच हो गया है। तो देखते हैं एक बार ये ऐड और हम बात करेंगे हिडन समस्याओं के बारे में जो छुपी रह गई है हम लोगों से।
Good. Two threes are six. Two fives are E for कौन करे मस्ती? कॉपी मुर्गा बन जाओ। U for S for
तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट शुरू किया गया था 2008 में और आज 12 साल बाद ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल सच हो रहा है। पर कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो ये जो कॉन्सेप्ट हमने शुरू तो किया है, बट क्या ये उन बच्चों तक जा पा रहा है जिन तक पहले भी हमने education सर्व शिक्षा अभियान के माध्यम से बड़ी मुश्किलों तक पहुंचाई थी, और आज चार महीने से फिर वो दौर आ गया है कि वो जो बच्चे हैं हमारे गरीब तबके के, गाँव के, वो कहीं ना कहीं अभी भी education से वंचित हैं। तो आइए आपका ध्यान केंद्रित करते हैं कुछ रिपोर्ट्स के बारे में जो पीछे शेयर की गई। तो दोस्तों आपको ऐसे ही एक कॉन्सेप्ट के बारे में अवगत कराते हैं जो कॉन्सेप्ट शुरू किया गया है एनसीईआरटी द्वारा, जिसका नाम है ई पाठशाला, जो ये कहता है कि हमारे पास वो सारे कंटेंट अवेलेबल हैं जो ज़रूरी होते हैं एक बच्चे की स्कूल की education के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे। तो पहले एनसीईआरटी आपको बता दें कि बुक्स देता है, बट अब उन्होंने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया है जहां पे वो सारी सुविधाएं अवेलेबल हैं। आपको सारी बुक्स मिलेंगी, आपको सारा मटेरियल मिलेगा, वीडियो मिलेगा। और अभी तक इस वेबसाइट पे उपलब्ध जानकारियों के मुताबिक अभी इस वेबसाइट को लगभग 26 लाख बच्चे यूज़ कर चुके हैं। तो देखते हैं दोस्तों क्या ऐसे कंटेंट हमारे लोगों तक पहुंच पाते हैं जिनको इसकी रिक्वायरमेंट है, क्या बच्चे इस ऐसे प्लेटफॉर्म्स को यूज़ कर रहे हैं अपनी education के लिए। आइए देखते हैं अपनी नेक्स्ट क्लिप में।
तो अब आपका ध्यान केंद्रित करते हैं एक ऐसी रिपोर्ट की तरफ जिसके मुताबिक कश्मीरी बच्चों का ये कहना है कि उनको वो बुनियादी सुविधाएँ नहीं मिल पा रही हैं online classes की, क्योंकि कश्मीर में जो इंटरनेट फैसिलिटी अभी अवेलेबल है वो टू जी कंपैटिबल है। तो कहीं ना कहीं आप देखें कि देश में जो बच्चे हैं वो ये प्रॉब्लम अभी फेस कर रहे हैं और किसी के पास भी इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। हम मानते हैं कश्मीर में अभी हमारा इंटरनल डिस्प्यूट चल रहा है। अब हम बात करते हैं बिहार के एक गांव की, जहां पे कुछ बच्चों का कहना है कि वो लोग अभी फेस कर रहे हैं प्रॉब्लम online classes को अडेप्ट करने में। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, चेन्नई, कोलकाता के बच्चों की, जो मल जो मेट्रो सिटीज़ के बच्चे हैं वो काफ़ी फेमिलियर हैं online classes के लिए, बट विलेज में जो बच्चे अभी हमारे रह रहे हैं वो कहीं ना कहीं अभी भी online classes के जो कॉन्सेप्ट है उसको अडेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। एक सर्वे के मुताबिक काफ़ी सारे बच्चों के पास स्मार्टफोन नहीं है और काफ़ी सारे घरों में फ़ोन तो है पर वो स्मार्टफोन नहीं है। स्मार्टफोन है तो उनको पता नहीं है कि इसका इस्तेमाल अपनी online classes के लिए कैसे करना है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं जो हमारे देश के बच्चे अभी फेस कर रहे हैं पिछले चार महीनों से। अब हम बात करते हैं एक ऐसी वीडियो के बारे में जो इंटरनेट पे काफ़ी शेयर किया जा रहा है। इनके मुताबिक भारत में बहुत ज़रूरत है education system को इम्प्रूव करने की। 12 साल हम लोग इंग्लिश की पढ़ाई करते हैं, बट कहीं ना कहीं 12 साल बाद हम लोग इंग्लिश बोल भी नहीं पाते हैं। तो अब समय आ गया है इस बारे में सोचने का कि कॉन्सेप्ट को समझाना ज़रूरी है या जिस लैंग्वेज में वो समझाया जाए वो ज़रूरी है। इतना पढ़ाई करते हैं हम, पर अभी भी 80% से ज़्यादा लोग जॉब करने के काबिल भी नहीं है। और आज जो हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं वो आने वाले टाइम में रेलिवेंट भी नहीं होने वाला, क्योंकि अगर आप देखें डिजिटल मार्केटिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग, ऐसी जॉब्स पहले एग्जिस्ट भी नहीं करती थी और वो कहीं ना कहीं आज कॉलेजेस में पढ़ाई भी नहीं जा रही है। तो दोस्तों, अब समय आ गया है बदलाव करने का। ज़रा सोचिए और हमसे ज़रूर शेयर कीजिए कि क्या हो सकते हैं वो बदलाव जो हम अपने आने वाली जनरेशन के लिए करना चाहते हैं अपने education system में। पर अब समय आ गया है कि हम अपने education system में कुछ ऐसे बदलाव करें कि आने वाले टाइम में हमारा भारत आत्मनिर्भर भारत बन सके। आशा करते हैं आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। जय हिंद।
हमारे education system में रटने का कंपटीशन होता है, जो ज़्यादा रट लेता है उसके ज़्यादा मार्क्स आते हैं। अब 95 परसेंट जिसके संस्कृत में आए हैं वो भी संस्कृत नहीं बोल पा रहा है। और बेसिक हिस्ट्री होने की बजाय इतनी मोटी मोटी किताबें हैं हिस्ट्री की जिसका कोई मतलब नहीं है। अगर आज की डेट में आपको कुछ भी पता करना, आप गूगल से पता कर लोगे, उसके लिए आपको याद करने की जरूरत नहीं है इतना कुछ। और ये गवर्नमेंट स्कूल में हर क्लास में इंग्लिश का सब्जेक्ट है, बारह बारह साल लगाने के बाद भी लोग इंग्लिश नहीं बोल पा रहे हैं। और बिना किसी बुक को पढ़े एक पाँच साल का बच्चा सीख लेता है, क्योंकि उसको उसको वैसा एनवायरनमेंट मिल जाता है। ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. इसका रियल लाइफ में क्या यूज है किसी को नहीं पता, ना प्रिंसिपल, ना टीचर, ना बच्चे, बस पढ़ाए चले जा रहे हैं। हो सकता है इसका कुछ मतलब हो, लेकिन आप ट्राई करके देख लेना, किसी को नहीं पता।